नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 21 दिसंबर। चले जानते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों को। दाखिल खारिज कराने के लिए जल्द ही लगाया जाएगा कैंप। जमीन का दाखिल खारिज कराने के लिए अंचलाधिकारियों को कैंप लगाने का फैसला सुनाया गया है। मिली जानकारी के अनुसार म्यूटेशन यानी कि दाखिल खारिज के मामले को समय से निष्पादन के लिए डीसीएलआर और सीओ के काम का भी मूल्यांकन शुरू हुआ था, जिसके बाद यह पता चला है कि लंबित आवेदनों की संख्या बढ़ गई है। पटना जिले के सदर अंचल में ऑनलाइन दाखिल खारिज के सबसे अधिक मामले लंबित है, जबकि विक्रम में सबसे कम है। पटना सदर की बात करें तो वहां इक्कीस फीसदी आवेदन पर कार्रवाई नहीं हो सकी है, जबकि विक्रम में मात्र छह फीसदी आवेदन का निपटारा नहीं हो पाया है। हालांकि अब कैंप लगाकर इन मामलों के निपटारे का फैसला लिया गया है। khagaria जिले के बावन Kothi तिरपन द्वार में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। भूल भुलैया के नाम से जाना जाने वाला यह महल गोगरी अनुमंडल स्थित भतखंड गांव में गंगा किनारे राजा बैरम सिंह द्वारा 1633 ईसा में बनवाया गया था। यह ऐतिहासिक महल बावन Kothi तिरपन द्वार नाम से विख्यात है। यह महल मुगलकालीन है। इसकी वास्तुकला आज भी जीवंत है। इस महल के अंदर एक मंडप है जिसके चारों ओर ईंट मारने पर अलग अलग तरह की आवाजें सुनाई देती है। इसके अंदर एक सुरंग भी है। उसी सुरंग द्वारा राजा और रानी पूजा करने के लिए मंदिर आते थे। इस महल में 27 तरह के ईंटों का प्रयोग किया गया था। इसे भूल भुलैया भी इसीलिए कहते हैं। स्वास्थ्य विभाग ने 21 जिलों के अधिकारियों के रोके वेतन। फ्री ड्रग सर्विस इनिशिएटिव कार्यक्रम में घोर लापरवाही उजागर होने के बाद स्वास्थ्य विभाग ने बड़ी पहल की है, जिसके तहत 21 जिलों के साथ ही अनुमंडल स्तर के औषधि भंडार के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी, भंडार पाल फार्मासिस्टों के साथ ही जिला मूल्यांकन एवं अनुश्रवण पदाधिकारियों का वेतन मानदेय रोक दिया गया है। वहीं 21 जिलों के सिविल सर्जन को निर्देश भेजे गए हैं कि वे जिम्मेदार पदाधिकारियों से लापरवाही का कारण जाने और उनसे स्पष्टीकरण ले और उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करे। सरकार को इस बाबत अवगत भी करवाए। राज्य सरकार की तरफ से प्रदेश के अस्पतालों में मुफ्त दवा वितरण का कार्यक्रम वर्षों से चल रहा है। सात निश्चय Part 2 पर मुख्य सचिव ने संबंधित विभागों से मांगी रिपोर्ट। Nitish Kumar के फिर से मुख्यमंत्री पद संभालते ही सरकारी योजनाओं पर पूरी गंभीरता से काम शुरू हो चुका है। चुनाव के दौरान ही सरकार की तरफ से सात निश्चय Part 2 की घोषणा कर दी गई थी। वहीं इसकी घोषणा करने वाली जदयू अब इसका पालन कराने के लिए विभागों को निर्देश जारी कर चुकी है। सात दिन के अंदर सभी विभागों से सात निश्चय Part 2 के पालन करने का प्लान मांगा गया है। Bihar के मुख्य सचिव दीपक कुमार ने इस बात की जानकारी दी है और बताया है कि सरकार सात निश्चय Part 2 के सभी योजनाओं पर लगातार काम करना शुरू कर चुकी है। उन्होंने कहा है कि इस योजना के तहत संबंधित विभागों द्वारा अगले पांच साल का ब्लूप्रिंट मांगा गया है।
Bihar में कोरोना के मिले 500 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 599 मामले सामने आए हैं, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर दो लाख सैंतालीस हजार दो सौ चौवालीस पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो राजधानी पटना में दो सौ तिरपन नए मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही saran में छत्तीस तो वहीं Muzaffarpur में पैंतीस मामले सामने आए हैं। Patna High court के चीफ जस्टिस ने बनाया नया रिकॉर्ड। मुख्य न्यायाधीश संजय करोल की अध्यक्षता वाली दो सदस्यीय खंडपीठ ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सुनवाई में रिकॉर्ड बना लिया है। मिली जानकारी के अनुसार उत्पाद अधिनियम के करीब 4000 मुकदमे कोविड 19 के माहौल में निपटा दिए गए हैं। वर्चुअल सुनवाई में भी मुख्य न्यायाधीश की खंडपीठ अन्य से आगे रही है। खंडपीठ के जरिए प्रत्येक न्यायिक दिवस को सौ से अधिक मुकदमे की सुनवाई हो जाती है या फिर अंतिम रूप से निपटारा किया जाता है। फिलहाल Patna High court के सभी बेंच में से मुख्य न्यायाधीश की खंडपीठ ने सुनवाई में सबसे अधिक समय दिया है और अधिक मुकदमे निपटाने का भी रिकॉर्ड बना लिया है। Bihar आया शीत लहर की चपेट में। Bihar में रविवार का दिन सी सर्दी में सबसे ठंडा दिन रहा। शनिवार को भी ठंड का कहर चरम पर रहा। राज्य के 26 जिले शीतलहर से ठिठुर रहे हैं। हालात को देखते हुए पटना के मौसम विज्ञान केंद्र ने सोमवार की सुबह तक के लिए साढ़े आठ बजे तक शीतलहर वाले 26 जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया था। मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक संजय कुमार के अनुसार बर्फीली हवाओं की गति तेज होने के साथ राज्य भीषण ठंड की चपेट में है। पिछले दो दिनों से राज्य का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री से नीचे दर्ज किया गया है। कड़ाके की ठंड और हवा की चुभन के कारण जनजीवन बुरी तरह प्रभावित है। मौसम विज्ञानी का कहना है कि अभी और पारा गिरेगा। फिलहाल एक सप्ताह तक मौसम साफ रहने की उम्मीद है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे प्रकाश झा की। प्रकाश झा पश्चिमी चंपारण के रहने वाले हैं। प्रकाश झा की करियर की शुरुआत डॉक्यूमेंट्री अंडर द ब्लू से की थी। उसके बाद उन्होंने आठ वर्षों के लंबे अंतराल में कई डॉक्यूमेंट्रीज का निर्माण किया। इस दौरान उन्होंने Bihar के दंगों के ऊपर एक शॉर्ट फिल्म बनाई थी, जिसे रिलीज होने के कुछ दिन बाद ही बैन कर दिया गया था। लेकिन प्रकाश को उस शॉर्ट फिल्म के लिए नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया था। Bihar के गन्ना मंत्री ने किसानों को लेकर दिया अपना बयान। Bihar के गन्ना मंत्री ने किसान आंदोलन को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत 25 दिन से चल रहे किसान आंदोलन को लेकर उन्होंने कहा है कि देश में साढ़े पांच लाख गांव हैं जहां के किसान को कृषि कानून को लेकर किसी प्रकार की परेशानी नहीं है। विरोध सिर्फ दो राज्यों के किसानों द्वारा किया जा रहा है, जो कि किसानों के आंदोलन की सच्चाई बता रहा है। मंत्री ने यह भी आगे कहा कि दिल्ली में किसान आंदोलन के नाम पर सिर्फ दलालों का जमावड़ा है। सही मायने में यह किसानों का नहीं बल्कि दलालों का आंदोलन है। उन्होंने कहा कि देश में पंजाब और हरियाणा को छोड़ किसी राज्य के किसान कानून को लेकर आंदोलन नहीं कर रहे। Bihar में किसानों को कानून से कोई परेशानी नहीं है।
कोरोना के माहौल में करवाए गए Bihar विधानसभा चुनाव को लेकर एचआर श्रीनिवास ने दिया बयान। कोविड 19 के माहौल में कुछ समय पहले ही Bihar विधानसभा चुनाव का आयोजन करवाया गया था। वहीं अब चुनाव के आयोजन को लेकर एचआर श्रीनिवास और फिर स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने दूसरे राज्यों के अधिकारियों के साथ कोविड 19 के माहौल में चुनाव प्रक्रिया के अपने अनुभव को साझा किया है। इसके साथ ही इन्हें विधानसभा चुनाव के रिसोर्स पर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार कोविड 19 के माहौल के बीच Bihar विधानसभा चुनाव सफलतापूर्वक संपन्न करवाकर Bihar चुनाव आयोग के अधिकारियों ने उदाहरण पेश किया है, जिसके बाद देश के जिन भी दूसरे राज्यों में चुनाव होने हैं, सभी राज्यों के अधिकारी Bihar के निर्वाचन पदाधिकारी और स्वास्थ्य विभाग के अफसरों से सुझाव लेने में लग गए हैं। Bihar cyber crime coordination centre का जल्द होगा निर्माण। Bihar में लगातार बढ़ रहे साइबर क्राइम को रोकने के लिए Bihar cyber crime coordination centre का निर्माण करवाया जाएगा। Indian cyber crime coordination centre की तर्ज पर बनेगा। आर्थिक अपराध इकाई के अंतर्गत काम करने वाले राज्य प्रणाली में बैंक को इसे विकसित करने की ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। इसके लिए अत्याधुनिक साइबर सेल के गठन की कवायद भी तेज हो गई है। Bihar साइबर क्राइम को डोनेशन सेंटर में डीआईजी सहित इक्कीस पुलिस अधिकारियों की नियुक्ति की जाएगी। इसके लिए साइबर आईजी, तीन एसपी, तीन डीएसपी और बारह इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी सहित अन्य पुलिस बल की तैनाती की जाएगी। आपको बता दें, इस कोऑर्डिनेशन सेंटर का नाम साइबर अपराध के मामलों को सुलझाने में आ रही चुनौतियों को कम करना होगा। भागलपुर पहुंचकर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने 3000 पूर्व की प्राचीन सभ्यता के अवशेषों को देखा। Bihar चुनाव 2020 में जीत के बाद पहली बार भागलपुर दौरे पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar पहुँचे थे, जिसके बाद उन्होंने ज़िले के बिहपुर में, जयरामपुर में, गुआरीडीह बहियार में लगभग 3000 पहले की प्राचीन सभ्यता के मिल रहे अवशेषों का अवलोकन किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि पुरातत्व अवशेषों के संरक्षण के लिए कोसी के धार को मोड़ा जाएगा, स्थल का पूर्ण अध्ययन होगा। आपको बता दें, बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar गुआरीडीह का निरीक्षण करने ही पहुँचे थे। इतना ही नहीं, उन्होंने स्थल निरीक्षण के बाद जल संसाधन मंत्री विजय कुमार चौधरी के साथ भी कोसी धार का निरीक्षण किया। Begusarai में 218 करोड़ की लागत से बदलेगी शिक्षा व्यवस्था की तस्वीर। सर्व शिक्षा अभियान के तहत Begusarai ज़िले में शिक्षा व्यवस्था की तस्वीर बदलने की कवायद तेज हो गई है। वित्तीय वर्ष 2020-21 के दौरान सर्व शिक्षा अभियान के तहत 218 करोड़ रुपए की लागत से व्यवस्था बदली जाएगी। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह को शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने पूरा ब्यौरा सौंप दिया है कि आखिरकार विभाग किस तरीके से शिक्षा व्यवस्था को और भी ज्यादा सुदृढ़ करने में जुटा हुआ है। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने केंद्र सरकार द्वारा संचालित कल्याणकारी अथवा अवसंरचनात्मक विकास से जुड़ी सभी योजनाएँ अति महत्वपूर्ण होने की बात कही है। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा है कि इन सभी योजनाओं का संबंध आमजन के समग्र विकास से है।
Bihar में उठी लव जिहाद कानून बनाने की मांग। Bihar में भी अब लव जिहाद कानून बनाने की मांग उठ गई है। इसी क्रम में बीते दिन राजधानी पटना स्थित कारगिल चौक पर सैकड़ों की संख्या में लोग लव जिहाद कानून बनाने की मांग को लेकर नारेबाजी करते दिखे। विरोध कर रहे लोगों का कहना है कि Bihar में भी लव जिहाद का कानून लागू होना चाहिए। लोग हाथ में झंडा लेकर जय श्री राम के नारे लगाते भी नजर आए। आपको बता दें, इसके पहले केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने भी लव जिहाद कानून का समर्थन किया था। उन्होंने Nitish Kumar सरकार से अनुरोध किया था कि वो इससे समझे और लव जिहाद और जनसंख्या नियंत्रण जैसे मुद्दों का सांप्रदायिकता से कोई सरोकार नहीं है। पटना के गंगा में जहाज पर सैर का मजा उठा सकते हैं अब पटनावासी। गंगा की लहरों पर सैर करने के लिए पटनावासी तैयार हो जाए। कोविड 19 से बचाव के लिए लागू लॉकडाउन में लंबे समय से बंद चल रहे Bihar राज्य पर्यटन विकास निगम का जहाज MV Kautilya Vihar एक बार फिर से दर्शकों को गंगा की लहरों पर सैर करवाना शुरू कर चुका है। मिली जानकारी के अनुसार बीते दिन से लहरों पर सैर का सिलसिला शुरू हो गया है। जहाज में सैर करने के लिए सौ रुपए का टिकट लेना होगा। सुबह ग्यारह से शाम पांच बजे तक गंगा की सैर करवाई जाएगी। MV Kautilya Vihar यानी कि पानी में चलने वाला जहाज का Bihar राज्य पर्यटन विकास निगम ने जहाज का सुंदरीकरण किया है, जो आज से नए डिजाइन का टिन लगाया हुआ है। लालू की पार्टी में नरेंद्र मोदी की सिंघु बॉर्डर पर नहीं जाने पर उठाए सवाल। लालू की पार्टी ने नरेंद्र मोदी के सिंघु बॉर्डर पर नहीं जाने पर उठाए सवाल। किसान बिल को लेकर राजनीति लगातार पूरे भारत में जारी है, वहीं Bihar भी इस राजनीति से अछूता नहीं है। इसी क्रम में राजद ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को निशाने पर लिया है, जिसके तहत लालू की पार्टी राजद ने निशाना साधते हुए कहा है कि पीएम मोदी को गुरुद्वारा जाने से पहले किसानों के बीच जाना चाहिए था। प्रधानमंत्री मोदी किसानों के मुद्दे को सुलझाने के लिए गुरुद्वारे की बजाय सिंघु बॉर्डर जाए। राजद के राष्ट्रीय प्रवक्ता मनोज कुमार झा ने आगे कहा है कि पीएम मोदी को रकाबगंज गुरुद्वारा जाने से पहले सिंघु बॉर्डर जाने की जरूरत है, जहां पर किसान लगातार अपनी मांग को दोहरा रहे हैं। सरकार को चाहिए कि किसानों के मसले को सुलझाए। मांझी ने अपने अनोखे अंदाज में की Nitish Kumar की तारीफ। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar की तारीफ की है। मिली जानकारी के अनुसार Bihar में एक काबा को मांझी ने बता दिया है। मांझी ने इसके लिए Nitish Kumar के उन तस्वीरों को साझा किया है जिसमें वो ग्लास ब्रिज पर घूमते नजर आ रहे हैं। दरअसल पिछले दिनों मांझी पर सवाल उठने लगे थे कि वो कहीं फिर से पलटी मारकर महागठबंधन में तो नहीं जाने वाले हैं। इसके बाद से ही वो लगातार राजद पर निशाना साध रहे हैं और, और अब तो बिल्कुल नए अंदाज में मुख्यमंत्री Nitish Kumar की तारीफ करते नजर आ रहे हैं। जीतन राम मांझी ने ट्वीट करते हुए कविता भरे अंदाज में कहा कि Bihar में काबा पूछने वाला सभी देखा, Bihar में इहोबा। अब मत पूछिए कि Bihar में काबा, काहे कि एहिजा न्याय के साथ विकास बा, एहिजा सुशासन के सरकार बा, एहिजा सबके मान सम्मान बा।
विधायकों से हर महीने चंदा मांगने पर घिरी लालू की पार्टी। लालू प्रसाद यादव की पार्टी में विधायकों और विधान पार्षदों से दस हजार प्रति महीने की राशि मांगे जाने को लेकर Bihar में राजनीति शुरू हो गई है। मिली जानकारी के अनुसार राजद ने अपने सभी विधायकों और विधान परिषद के सदस्यों को लेकर एक निर्देश जारी किया था, जिसमें उनसे कहा गया था कि वो हर महीने दस हजार पार्टी के फंड में जमा करे। इसको लेकर जदयू ने लालू प्रसाद यादव और उनके बेटे तेजस्वी यादव को निशाने पर लिया था, जिस पर पार्टी के वरीय नेता शिवानंद तिवारी ने इस मामले में पलटवार करते हुए कहा कि यह कोई नई परंपरा नहीं है, क्योंकि सभी विधायकों और विधान परिषदों की सुविधाओं में इजाफा किया गया है। ऐसे में दस हजार की राशि बहुत ज्यादा नहीं है। रविशंकर प्रसाद ने किसानों के हित में बताया कृषि कानून को। तीनों किसान बिल की वापसी और न्यूनतम समर्थन मूल्य गारंटी कानून की मांग को लेकर किसानों का आंदोलन लगभग 25 दिनों से जारी है। किसान कानून को वापस लेने की मांग भी लगातार सुनने में मिल रही है। हालांकि केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद और नित्यानंद राय ने किसान कानून को किसानों के हित में बताया है। बीते दिन बांकीपुर विधानसभा क्षेत्र में भाजपा की तरफ से धन्यवाद सभा और किसान चौपाल के आयोजन के दौरान उन्होंने कहा कि जो कांग्रेस दो हज़ार तेरह में नए कृषि कानून को सही बता रही थी, किसानों की उपज के अच्छे मूल्य की मांग कर रही थी, आज वही कृषि बिल का विरोध कर रही है। Sushant singh rajput के पिता को आया दिल का दौरा। बॉलीवुड एक्टर Sushant singh rajput के गुजर जाने से उनका पूरा परिवार सदमे में है। खासकर उनके पिता के के सिंह काफी ज्यादा दुखी हैं। बेटे के गुजर जाने से सदमे से घिरे उनके पिता को हाल ही में दिल का दौरा पड़ा है। मिली जानकारी के अनुसार उन्हें हरियाणा के एक अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। हालांकि राहत की बात यह है कि उनकी स्थिति में सुधार हो रहा है। जाने माने फोटोग्राफर विरल भियानी द्वारा अपने इंस्टाग्राम पोस्ट में अस्पताल में के के सिंह की तस्वीर पोस्ट की गई थी। वहीं ट्विटर पर भी इस बात को साझा किया गया। हालांकि इस खबर के आने के बाद ही Bihar सहित पूरे देश में सुशांत के चाहने वाले प्रार्थना कर रहे हैं। पटना में के के सिंह के पड़ोसी भी उनकी सलामती की दुआएं मांग रहे हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से अहम मानी जाती है। पनडुब्बी परीक्षण देने वाले देश के पहले पोत आईएनएस सतवाहन को उन्नीस सौ चौहत्तर में आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में जहाजी बेड़े में शामिल आज ही के दिन किया गया था। बादशाह अकबर के प्रमुख राजदूत सरदार मानसिंह का जन्म पंद्रह सौ पचास में आज ही के दिन हुआ था। बहुमुखी प्रतिभा के धनी सामाजिक क्रांति के अग्रदूत तथा छत्तीसगढ़ राज्य के जन जागरणकर्ता सुंदरलाल शर्मा का जन्म अठारह सौ इक्यासी में आज ही के दिन हुआ था। भारतीय सिनेमा के महानायक अमिताभ बच्चन की मां तेजी बच्चन ने आज ही के दिन साल दो हज़ार सात में दुनिया को अलविदा कह दिया था। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टीम की हार के बावजूद टेस्ट रैंकिंग में विराट कोहली की हुई बढ़ोतरी। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार मैचों के टेस्ट सीरीज के पहले मैच में भारतीय टीम को करारी हार का सामना करना पड़ा, लेकिन कप्तान विराट कोहली एडिलेड में पहली पारी के दौरान चौहत्तर रन बनाने में कामयाब रहे थे, जिसके कारण ही आईसीसी टेस्ट बल्लेबाजों की लेटेस्ट रैंकिंग में टॉप पर काबिज स्टीव स्मिथ के करीब पहुंच गए हैं। रैंकिंग में दूसरे स्थान पर काबिज भारतीय कप्तान की अर्धशतकीय पारी ने उन्हें दो रेटिंग पॉइंट का फायदा हुआ है, जिससे उनके नाम आठ रेटिंग पॉइंट्स हो गए हैं। इस टेस्ट की दोनों पारियों में एक रन बनाने वाले ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान स्मिथ को 10 पॉइंट्स का नुकसान हुआ है, जिससे उनके नाम 901 रेटिंग पॉइंट्स रह गए हैं। Sushant singh rajput मामले में करण सलमान को राहत मिलेगी या नहीं, इस बात का फैसला होगा अगले महीने। Sushant singh rajput मामले में फिल्म प्रोड्यूसर करण जौहर और अभिनेता सलमान खान को समन जारी किया गया था। हालांकि अब इन दोनों को राहत मिलेगी या नहीं, यह अगले महीने तय होगा। इस पूरे मामले के अधिवक्ता सुधीर ओझा के पुनरीक्षण को लेकर बीते दिन एडीजी एके राकेश मालवीय के कोर्ट में सुनवाई हुई, जिसमें नामजद एकता कपूर, साजिद नाडियावाल, भूषण कुमार और दिनेश विजन की तरफ से अधिवक्ता प्रियरंजन संजय लीला भंसाली की तरफ से हाईकोर्ट के वकील शिशिर कुमार ने उपस्थित होकर जवाब दाखिल किया। हालांकि इस दौरान सलमान खान और करण जौहर के वकील ने जवाब दाखिल करने के लिए समय मांगा है। मिली जानकारी के अनुसार अगली तारीख 9 जनवरी तय की गई है। फेसबुक बग के कारण लीक हो गई इंस्टाग्राम यूजर की पर्सनल डिटेल्स। हाल ही में फेसबुक पर आए एक बग के कारण इंस्टाग्राम यूजर की ईमेल आईडी और जन्मदिन जैसे पर्सनल जानकारी लीक हो गई है। सिक्योरिटी रिसर्च सौगात पोखरेल ने इस बग का पता लगाया है और फेसबुक को इसकी जानकारी दी है। यह इतना खतरनाक था कि इसके जरिए यूजर की प्राइवेट डिटेल्स का एक्सेस पाना किसी के लिए भी आसान हो गया था। फेसबुक ने हालांकि अब इसे ठीक कर दिया है। मिली जानकारी के अनुसार इंस्टाग्राम एक फीचर की टेस्टिंग कर रहा है, जिसके लिए फेसबुक ने अपने कुछ बिजनेस अकाउंट्स का एक एक्सपेरिमेंटल फीचर का एक्सेस दिया था। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 20 दिसंबर को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम अड़तालीस हजार सात सौ बीस रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम उनचास हजार सात सौ बीस रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो सड़सठ हजार नौ सौ रुपए था। इसके अलावा राजधानी पटना में पेट्रोल की कीमत छियासी दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल उनासी दशमलव एक शून्य रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है प्रेम कुमार, नौशाद अली, तनीषा सिसोदिया, बबीता यादव, उजाला चौधरी, कौशल कुमार, प्रियंका कुमारी, नंदन कुमार सिंह गया जी, सिकेंद्र कुमार यादव, अभिषेक कुमार, चंदन पासवान, ओमकार सिंह, राजीव कुमार, अजीत कुमार महतो, प्रियंका कुमारी, रंजीत कुमार, शंभू भगवत, जॉनी कुमार, रामपुकार सैनी। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके आसपास के इलाकों में सड़क किनारे रहने वाले लोगों के लिए सरकार ठंड के मौसम में पर्याप्त व्यवस्था करवा रही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।